अपग्रेडेशन राउंड काफ़ी क्रूशियल होती है हर एक राउंड इस काउंसलिंग के प्रोसेस में। तो देखो, मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस बना दिया है ताकि तुम्हें हर एक पॉइंट, हर एक तरह की टॉपिक से रिलेटेड बातें अच्छे से समझ में आ जाए, ताकि जब काउंसलिंग स्टार्ट हो उस टाइम काफ़ी कम टाइम रहती है, बच्चों को कॉलेज भी विजिट करना होता है, राउंड वन के अलॉटमेंट के बाद तुम्हें अपग्रेडेशन करनी होगी, काफ़ी बच्चों को एडमिशन करवाना होता है, उस टाइम काफ़ी बच्चों की डॉक्यूमेंट गलत हो जाती है तो वो ठीक करवाना होता है, उस टाइम काफ़ी कम टाइम रहती है। इसलिए मैं चाहता हूँ हर एक टॉपिक को पहले ही कवर कर दूँ, जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो आराम से तुम लोग सारी चीज़ें करना। तो देखो, इस वीडियो में मैं अपग्रेडेशन राउंड से रिलेटेड सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। जब तुम लोगों की राउंड वन के अलॉटमेंट के बाद जब तुम लोग की अपग्रेडेशन राउंड होने वाली होगी उसके बाद क्या क्या चीज़ें होगी। तो देखो, तुम इस वीडियो को एंड तक ध्यान से देखना, तुम्हें सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम रहती है तो नीचे में कमेंट करना, मैं ट्राई करूंगा वहां पर तुम्हारी हेल्प कर देने की, जो भी तुम्हारी डाउट होगी वहां पर उसे रिजॉल्व कर देने की। तो राउंड वन वाली वीडियो, डॉक्यूमेंट verification वाली वीडियो, कौन कौन सी डॉक्यूमेंट ले जानी है, वो सारी चीज़ें मैंने पहले अपलोड कर दी। अगर वो नहीं देखे हो तो तुम उसे जाकर देख सकते हो, JELET 2024 की Playlist में तुम्हें वो मिल जाएगी। अब देखो, जब राउंड वन खत्म होगी फिर स्टार्ट होगी राउंड टू। तो अब राउंड टू में कौन कौन से बच्चे एलिजिबल होंगे सबसे पहले वो देखो। तो देखो, those who did not get any allotment in round one, यानी कि राउंड वन में जिसे कोई भी अलॉटमेंट नहीं मिलेगी, तो ये जिसे नहीं मिलेगी राउंड वन में, तो समझ लो सबसे बड़ी मिस्टेक उस बच्चे ने चॉइस फिलिंग के टाइम की, उसने अच्छे से चॉइस फिल नहीं किया, मैक्सिमम चॉइस को नहीं फिल किया, इसलिए उन्हें कोई अलॉटमेंट नहीं मिली। नहीं तो जरूर फर्स्ट राउंड में ही सारे बच्चों को अलॉटमेंट मिल जाती है। अगर तुम्हें अलॉटमेंट नहीं मिल रही है तो तुम समझो काफी पीछे रह जाओगे और राउंड टू के टाइम तुम्हें फिर काफी प्रॉब्लम होगी। उस टाइम अच्छी अच्छी सारी सीट्स खत्म हो जाएगी, सारे बच्चों को मिल जाएगी, उसके बाद जो सीट्स बचेगी उसे तुम्हें फिर राउंड टू में लेनी होगी। तो वही है। तो देखो, जिन जिन बच्चों को राउंड वन में अलॉटमेंट नहीं मिलेगी उन्हें फिर राउंड टू में चांस मिलने वाली है। अब फिर देखो, those who paid seat acceptance fee, completed document verification and opted for yes upgradation in round one. अब देखो, ये सबसे अच्छे बच्चों की कैंडिडेट की लिस्ट है, यानी कि जिन्होंने कंप्लीट कर लिया था डॉक्यूमेंट verification भी, सीट एक्सेप्टेंस फी को भी पे किया था और उन्होंने यस अपग्रेडेशन को चूज किया था। यानी कि उन्हें कोई मान लो कि one two three four five choice उन्होंने फिल किया, तो उन्हें कोई मान लो थर्ड चॉइस मिला था, तो इसने यस अपग्रेडेशन फॉर्म को फिल किया था। तो इससे हुआ क्या कि इसे सेकंड राउंड में जो है या तो सेकंड वाली चॉइस या फर्स्ट वाली चॉइस मिल सकती थी। तो इसलिए इस तरह के बच्चे यहाँ पर एलिजिबल हैं जिन्होंने राउंड वन में यस अपग्रेडेशन फॉर्म को फिल किया। अब देखो, those who paid seat acceptance fee, completed document verification but allotment in round one was cancelled. यानी कि देखो, अगर तुम्हारा राउंड वन में अलॉटमेंट कैंसिल हो गया था किसी कारण से, या तुम्हारे स्कोर के कारण या तुम्हारी सर्टिफिकेट के कारण, इसलिए मैं बोल रहा हूँ सारी चीज़ों को पहले से रेडी कर लो। अपनी जो भी परफॉर्मा दिया गया है तुम्हारी बोर्ड की वेबसाइट पर, उस पर तुम्हारी सर्टिफिकेट रेडी रहनी चाहिए, तुम्हारी डोमिसाइल रेडी रहनी चाहिए, सारी चीज़ें, मार्कशीट, वो सब कुछ रेडी करके रखो पहले से। जैसे ही अलॉटमेंट होगी तुम्हें डॉक्यूमेंट verification के लिए सब कुछ एक साथ ले जाना होगा और कोई भी चीज़ में मिस्टेक करोगे तो तुम्हारी वो अलॉटमेंट कैंसिल हो जाएगी। तो उस तरह के बच्चे भी राउंड टू में पार्टिसिपेट करेंगे और उन तरह के बच्चों को भी सीट मिलेगी। मैं बोल रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ, ट्राई करो अच्छे से अच्छे चॉइस फिलिंग करना, सारे डॉक्यूमेंट को रेडी करना, हर तरह की डाउट को क्लियर करके रखो राउंड वन में ही, ताकि राउंड वन में अलॉटमेंट मिले।
और अच्छी अलॉटमेंट मिले ताकि फिर राउंड टू में वो और अपग्रेड होकर और अच्छी हो जाए। अगर तुम्हें राउंड वन में ही नहीं मिलेगी तो फिर तुम्हें राउंड टू का वेट करना होगा, फिर वहां पर क्या मिलेगी नहीं मिलेगी, कौन सी सीट मिलेगी, उसके बाद फिर तुम्हें मॉपअप राउंड में जाना पड़ जाएगा और मॉपअप राउंड काफ़ी डिफिकल्ट होती है, वहाँ पर काफ़ी बच्चे चले तो जाते हैं, फिर वहाँ भी काफ़ी बच्चों को सीट नहीं मिल पाती है। तो इसलिए ट्राई करो मैक्सिमम से मैक्सिमम चॉइस फिल करके राउंड वन में अलॉटमेंट ले लेने की। कोई भी प्रॉब्लम होती है, मैंने बार बार कहा तुम लोग चॉइस फिलिंग के लिए हम लोगों की Personal Counselling गाइडेंस को ज्वाइन कर सकते हो, तुम लोगों को डिस्क्रिप्शन में फॉर्म मिल जाएगी या डायरेक्ट Instagram पर मैसेज कर देना। आप देखो, the allotment will be declared on the pre scheduled date, round two being the last and final normal round, there is no scope of further upgradation. देखो यहाँ पे पहले से ही लिख दिया गया है राउंड टू जो है लास्ट फाइनल नॉर्मल राउंड है, इसके बाद मॉपअप राउंड होती है लेकिन मेन राउंड में जो है राउंड टू ही लास्ट राउंड है, इसलिए भी राउंड वन की चॉइस फिलिंग ये सारी चीजें काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखो, it is essential to note that if seat is upgraded the earlier allotment will be cancelled and the seat will be allotted to other deserving candidate as per merit. यानी कि जब तुम्हें राउंड टू में कोई अलॉटमेंट अगर मिलती है, सपोज तुमने one two three four five six choice को फिल किया था, तुम्हें फोर्थ चॉइस मिली थी राउंड वन में, ठीक है। अब तुमने यस अपग्रेडेशन को फिल किया, अब तुम्हें अगर राउंड टू में जो है थर्ड या सेकंड, सपोज तुम्हें सेकंड चॉइस मिल गई राउंड टू में, तो तुम्हारी जो ये फर्स्ट राउंड में मिली थी ना फोर्थ चॉइस, ये तुम्हारी कैंसिल हो जाएगी, फिर तुम यहाँ पर एडमिशन नहीं करवा सकते हो। अब तुम्हें फिर राउंड टू में जो अलॉटमेंट होगी, जो भी कॉलेज मिलेगी, फिर तुम्हें वहां पर एडमिशन करवानी होगी और ये वाली जो अलॉटमेंट है वो किसी दूसरे बच्चे को दे दी जाएगी, जिस बच्चे की मार्क्स, जिस बच्चे की सर्टिफिकेट या फिर जो बच्चे डिजर्विंग होंगे उन्हें वो सीट को दे दिया जाएगा और तुम्हें उससे ऊपर वाली सीट मिल जाएगी। तो I hope तुम्हें ये पॉइंट भी समझ में आ गई होगी। यहाँ पर मैं एक और चीज बता देता हूँ, काफी बच्चे क्या मिस्टेक कर देते हैं। देखो वो क्या करेंगे, चॉइस फिलिंग के time first second third fourth fifth six seven, suppose यहाँ सेवन चॉइस है, उन्होंने सपोज सेवन चॉइस को फिल किया और वो क्या करते हैं, सपोज पहला तीन मान लो सही से फिल कर दिए, अच्छे से फिल किए, ये गुड चॉइसेस उन्होंने फिल किया। इसके बाद क्या किया, मान लो कि यहाँ पर जो दो तीन चॉइस थी उन्होंने गड़बड़ फिल कर दिया। ये गड़बड़ी उन्हें तभी तो समझ में नहीं आएगी, बाद में या तो कोई स्टूडेंट उसे बताता है, कोई उसका फ्रेंड, या कहीं से उसे पता चलती है, या कोई उसे यूट्यूब वीडियो देखकर पता चलेगी कि काश मैंने इस कॉलेज को ऊपर फिल किया होता, इस कॉलेज को नीचे फिल किया होता। ये वो मिस्टेक करते ही हैं, करते हैं, सारे बच्चे से ये मिस्टेक होती है। उसके बाद क्या होगी, सपोज उसे फर्स्ट राउंड में सेवन चॉइस मिला था राउंड वन, अब उसने अपग्रेड करवाया और अपग्रेडेशन करवाने के बाद क्या हुई कि उसे इस तीनों में से कोई चॉइस मिल गई। ये बैड चॉइस थी जिसे उसे नहीं फिल करनी थी, इसे उसे नीचे फिल करनी थी ताकि उसे सिर्फ गुड चॉइस में यानी कि ऊपर वाली जो अच्छी कॉलेज है वो चॉइस मिलती। होगा क्या कि वो फंस जाएंगे। राउंड वन में उन्हें सेवन चॉइस मिली थी, वो एक अच्छी चॉइस थी, उसके बाद ऊपर की तीन चॉइस अच्छी थी, उन्होंने बीच में जो ये तीन चॉइस फिल किया था, फोर्थ वाली, फिफ्थ वाली और सिक्स्थ वाली, ये तीनों उन्होंने गलत फिल कर दिया। ये फिल करते वक्त तो उन्हें पता नहीं चलेगा, जब वो कोई यूट्यूब वीडियो देखेंगे कहीं और से या कहीं से भी उन्हें अगर पता चलेगी, या मेरे ही चैनल पे अगर कोई बच्चे कमेंट करेंगे, अगर वहां से देखते हैं तो अगर वहां से उन्हें पता चलती है, तब फिर अगर उन्हें राउंड टू में इस तीनों कॉलेज में से कोई कॉलेज मिलती है तब फिर उसे उसी कॉलेज में जाकर एडमिशन और वो सारी चीजें प्रोसेस करनी होगी। उस टाइम उसे रिग्रेट होगा कि काश मैंने यहाँ पर ये चॉइस को नहीं फिल किया होता, मैंने सेवन्थ के ऊपर जो है ये तीनों चॉइस को फिल किया होता, यानी कि सेवन्थ वाली चॉइस यहाँ फोर्थ पर अगर होती उसे फिर अगर ये चॉइस मिली होती तो उसे चांस होता कि ऊपर वाली तीन चॉइस मिलने की, लेकिन क्योंकि उसकी चॉइस फिलिंग के टाइम ही मिस्टेक हो गई, ये तीनों गलत चॉइस बीच में फिल कर दिए थे और ये वाली एक अच्छी चॉइस उसने फिल की थी और ऊपर की टॉप तीन चॉइस अच्छी फिल की थी, तो इसके बाद क्या होगा, उन्हें राउंड टू के टाइम प्रॉब्लम हो जाएगी कि इस कॉलेज में एडमिशन लें कि नहीं लें, छोड़ दें, फिर मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट करें। फिर क्या होती है, मॉपअप राउंड के टाइम सीट तो काफ़ी कम होती है, दो चार सीट कहीं कहीं बच जाती है किसी किसी कॉलेज में, इसलिए फिर मॉपअप राउंड होती है। और उस टाइम फिर जो बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं, काफ़ी बच्चों को वहां पर उन्हें सीट नहीं मिलती है। इसके कारण क्या होती है, फिर उन्हें डोनेशन देकर एडमिशन करवाना होता है, क्योंकि उनका तो टारगेट है कि इंजीनियरिंग करना ही है। फिर उन्हें प्राइवेट कॉलेज में जाकर चार लाख पांच लाख रुपए डोनेशन देना होता है और ऑलरेडी वहां पर फी रहती है चार लाख पांच लाख पहले से, तो आठ लाख नौ लाख दस लाख रुपए देकर तब वो लोग वहां जाकर अपनी इंजीनियरिंग की कोर्सेज को कंप्लीट करते हैं। तो इसलिए किसी भी तरह की कोई मिस्टेक मत करना, अच्छे से चॉइस फिल करना और अच्छी अलॉटमेंट मिलेगी, फिर अपग्रेड भी होकर अच्छी ही मिलेगी ऊपर वाली। तुम लोग चाहो तो इस चैनल पर तुम्हें मिल जाएगी W B J double E twenty twenty four की Playlist. वो W B J double E candidates के लिए थी जो फोर ईयर कोर्सेज होती है ना इंजीनियरिंग की उसकी। तो वहां पर अगर तुम कोई कोई वीडियोस खोलोगे तो वहां पर भी तुम्हें दिख जाएगी बच्चों ने कितना मिस्टेक किया है। अगर तुम मॉपअप राउंड वाली या सेकंड राउंड के बाद वाली वीडियोस देखोगे तब फिर तुम्हें समझ आएगी कि बच्चों से क्या क्या मिस्टेक हो जाती है या फिर तुमसे भी क्या क्या मिस्टेक हो सकती है। अभी स्टार्ट में बच्चों को नहीं समझ में आता है, लगता है कि हाँ आराम से चॉइस फिलिंग हो जाएगी, कोई ना कोई अलॉटमेंट मिल जाएगा और फिर कॉलेज में एडमिशन हो जाएगी। चलो अब आगे मूव करते हैं। यहाँ देखो, as such the candidate can not reserve the upgradation, he she cannot claim his or earlier allotment back. On the other hand, if he she is not upgraded, the earlier seat would remain reserved retained. यानी कि मैंने पहले से ही बता दिया कि अगर तुम्हें अपग्रेड होकर नई चॉइस मिलेगी, ऊपर वाली चॉइस मिलेगी अगर, तो तुम्हें उस कॉलेज में जाकर एडमिशन और verification करवानी होगी। और अगर तुम्हें नहीं मिलती है अपग्रेडेड चॉइस तो तुम्हारी जो पहले वाली चॉइस रहेगी, यानी कि फर्स्ट राउंड में जो तुम्हें चॉइस मिलेगी वो तुम राउंड टू में जाकर वहाँ एडमिशन करवा सकते हो आराम से। तो यार I hope अब तुम्हें समझ में आ गई होगी राउंड टू में कौन कौन से बच्चे एलिजिबल हैं और राउंड टू की प्रोसेस कैसे क्या होने वाली है। ये राउंड टू की ब्रीफ डिस्कशन थी। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वहां पर मैं तुम्हें बताऊंगा कि राउंड टू के अलॉटमेंट के बाद क्या क्या आउटकम्स हो सकती है, यानी कि जब राउंड टू की अलॉटमेंट आ जाएगी फिर तुम्हें क्या करनी होगी या फिर तुम्हारे साथ क्या हो सकती है, यानी कि डॉक्यूमेंट verification होगी या फिर तुम्हें अलॉटमेंट कैंसिल हो जाएगी, तुम्हारी जो फर्स्ट अलॉटमेंट होगी राउंड वन की अलॉटमेंट वहाँ एडमिशन करवानी होगी, वो सारी चीज़ों की मैं पॉइंट टू पॉइंट डिस्कशन करूंगा। तो तुम चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, हर एक वीडियो तुम्हारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो अच्छी लगी तो तुम इस वीडियो को एक लाइक कर दो, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। साथ ही अगर तुम हम लोगों के Personal Counselling गाइडेंस को ज्वाइन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में तुम्हें फॉर्म मिलेगी, बस तुम्हें उस फॉर्म को फिल कर देनी है। वहाँ तुम्हें टू नाइन्टी नाइन का अमाउंट पे करना होगा। उस अमाउंट को जब तुम पे कर दोगे उसके बाद तुम फॉर्म को सबमिट करोगे, फिर तुम्हारी नंबर हम लोगों के पास आ जाएगी, उस नंबर पर हम लोग कॉल करेंगे और तुम्हारे से सारे डिस्कशन कर लेंगे कौन सी ब्रांच में तुम इंटरेस्टेड हो, कौन से कॉलेज को तुम टारगेट कर रहे हो, क्या तुम्हें वो कॉलेज मिल सकती है तुम्हारे रैंक पे, या फिर अगर वो कॉलेज तुम्हें नहीं मिल पा रही है तो उससे बेस्ट कॉलेज क्या होगी, यानी कि तुम्हारे रैंक पे जो बेस्ट कॉलेज तुम्हें मिल पाएगी वो तुम्हें दिला दी जाएगी। और तुम्हारी हर तरह की जनरल डाउट जो होगी जब तक तुम्हारी कॉलेज में एडमिशन नहीं हो जाती है वो सारी चीज़ों को वहां पर सॉल्व किया जाएगा। Thank you for watching this video. चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।